नमस्कार बच्चों। बच्चों उम्मीद है आप स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। बच्चों हम कक्षा आठ का अध्याय चार कानूनों की समझ पढ़ रहे हैं। इसका पहला भाग हम कर चुके हैं और आज हम इसका दूसरा व अंतिम भाग करने जा रहे हैं। और इस भाग में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि जो संसद है जब कानून पास करती है तो किस प्रकार लोगों की वजह से ही वो कानून पास करती है, क्योंकि कई लोग जो होते हैं वो दबाव डालते हैं। इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि विवादास्पद और अलोकप्रिय कानून क्या होते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि कानून कैसे बनते हैं। कानून बनाने का काम भारत में जो भारत की संसद है उसको सौंपा गया है। ये जिम्मेदारी संसद की है। संसद क्या है? संसद देश की कानून बनाने वाली सबसे बड़ी संस्था है और इसके मुख्य रूप से तीन भाग हैं, दो सदन हैं और एक राष्ट्रपति जी। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति जी तीनों मिलकर के संसद का काम करते हैं, अर्थात कानून बनाने में मदद करते हैं। लेकिन संसद अपने आप ही ऐसा नहीं कर सकती। जब उसे लगता है कि इस चीज़ की ज़रूरत है, जब उसे लोगों की तरफ से किसी समस्या का पता चलता है, तब वो इस दिशा में कदम उठाती है और नया कानून बनाती है। तो हम कह सकते हैं कि देश के नागरिकों की कानून बनाने में एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, एक बहुत बड़ी भूमिका होती है। आइए हम इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। हम घरेलू हिंसा कानून जो 2005 में बना वो 2006 में लागू हुआ, आइए हम उसकी बात करते हैं। घरेलू हिंसा क्या होती है? जब परिवार का कोई पुरुष सदस्य है, आमतौर पर पति, घर की किसी औरत, आमतौर पर पत्नी के साथ मारपीट करता है, उसे चोट पहुंचाता है या मारपीट अथवा चोट की धमकी देता है, तो इसे घरेलू हिंसा कहा जाता है। औरत को यह नुकसान शारीरिक मारपीट या भावनात्मक शोषण के कारण पहुंच सकता है। यह शोषण मौखिक, यौन या फिर आर्थिक शोषण भी हो सकता है। घरेलू हिंसा कानून 2005 में महिलाओं की सुरक्षा की परिभाषा ने घरेलू शब्द की समझ को और अधिक व्यापक बना दिया है।
अब ऐसी महिलाएँ भी घरेलू दायरे का हिस्सा मानी जाएँगी जो हिंसा करने वाले पुरुष के साथ एक ही मकान में रहती है या रह चुकी हैं। आइए अब हम उस पृष्ठभूमि को पढ़ते हैं जिसके अनुसार 2006 से घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून लागू हुआ। कुसुम और साजिया एक महिला संगठन की सदस्य हैं। उन्हें इस सफ़र की एक एक कड़ी याद है। शाजिया और कुसुम बातें कर रही हैं। शाजिया कुसुम से कहती है, अरे आज का अखबार पढ़ा तुमने? ये महिलाओं के लिए कितनी बड़ी बात है ना। कुसुम कहती है, महिलाओं के लिए ही क्यों, हिंसा मुक्त परिवार तो सबके लिए ही अच्छे हैं। देखो ना, इस कानून को बनने में कितना वक्त लग गया, बल्कि पहले तो हमें नए कानून की जरूरत साबित करनी पड़ी। तब वो उस सफ़र को याद करती हैं जब से ये कानून बनना शुरू हुआ। वो याद करती हैं अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे का वो दिन, दफ्तर का एक आम दिन। वहाँ पर क्या हुआ, एक महिला, एक नौजवान महिला और एक बुजुर्ग महिला दोनों आती हैं। जो नौजवान महिला है वो उनके दफ्तर में आकर के कहती है, मुझे सलाह चाहिए, मेरा आदमी मुझे पीटता है, मैंने अभी तक किसी से यह बात नहीं बताई, मुझे बड़ी शर्म आती है, पर अब बर्दाश्त नहीं होता, लेकिन मेरे पास कोई चारा भी नहीं है, मैं कहाँ जाऊँ। वो जो दूसरी वृद्ध महिला है वो भी कहती है, मेरा बेटा और बहू मुझसे बहुत बुरा बर्ताव करते हैं, बहुत भला बुरा कहते हैं मुझे, मैं अपने बैंक खातों का अब इस्तेमाल नहीं कर सकती, वे चाहें तो मुझे घर से भी निकाल सकते हैं। वो जो नौजवान महिला है वो कहती है कि और मैं पुलिस वालों के पास भी नहीं जाना चाहती, मैं तो ये चाहती हूँ कि बस जो मेरा पति है मेरे साथ मारपीट ना करे। और वो जो वृद्ध महिला है वो भी इसी तरह की बात कहती है, मैं तो ये चाहती हूँ कि मेरा पुत्र और पुत्र वधू मुझे घर से बाहर ना निकालें। लेकिन दफ्तर में महिला कहती है कि नहीं, मौजूदा कानून में ऐसा कुछ भी नहीं है, ये दोनों ही रास्ते मुमकिन नहीं हैं। और इसीलिए क्या हुआ, 1990 के दशक में विभिन्न मंचों से एक नए कानून की मांग उठने लगी और जन सुनवाई होने लगी, जगह-जगह पर महिलाएँ इकट्ठी होने लगी और महिलाएँ कहने लगी, हमने कई महिलाओं की आप बीती सुनी है, हमने देखा है कि महिलाएँ मारपीट से बचाव चाहती हैं, वे अपने मकान में रहना चाहती हैं, कई बार उन्हें सिर्फ थोड़ी सी राहत की दरकार होती है। इस मुद्दे से निपटने के लिए एक नया नागरिक कानून चाहिए।
और जब इस प्रकार की जन सुनवाई पूरे देश में हुई तो 1999 में वकीलों, कानून के विद्यार्थियों और और इस विधेयक में क्या शामिल किया जाना चाहिए, इस बात को लेकर के चर्चा होने लगी। घरेलू हिंसा की परिभाषा में शारीरिक, आर्थिक, यौन और मौखिक व भावनात्मक दुर्व्यवहार को भी शामिल किया जाना चाहिए। दूसरे लोग कहते हैं, साझा घरेलू दायरे में रहने वाली किसी भी महिला को इस कानून के तहत रखा जाना चाहिए। उन्हें साझा मकान से बेदखली से बचाया जाना चाहिए और आर्थिक मदद के बारे में भी कुछ ना कुछ करना चाहिए, एक दूसरी महिला कहती है। और इस प्रकार ये चर्चा होने लगी कि जल्दी से जल्दी संसद में महिलाओं के हितों के लिए एक नया कानून पेश किया जाना चाहिए। और आखिरकार 2002 में यह विधेयक संसद में पेश कर दिया गया। जब पेश कर दिया गया, तब उस बात को लेकर भी कई महिलाओं ने उसके ऊपर आपत्ति जताई। महिलाएँ कहने लगी, इस विधेयक में कोई भी वो बात नहीं है जो हमने सुझाई थी। दूसरी कहने लगी, हमें विधेयक के इस रूप का विरोध करना चाहिए। फिर एक अन्य महिला बोली, चलो संवाददाता सम्मेलन बुलाते हैं, साथ ही कंप्यूटर पर एक ऑनलाइन याचिका भी शुरू करनी चाहिए ताकि इंटरनेट पर लोग तुरंत अपनी राय दे सकें। और इस प्रकार महिला संगठनों और राष्ट्रीय महिला आयोग ने संसदीय स्थायी समिति को अपने सुझाव सौंप दिए और उस संसदीय स्थायी समिति ने अपने विचार रखे। संसदीय स्थायी समिति के माननीय सदस्यगण, वर्तमान विधेयक को बदलना जरूरी है। घरेलू हिंसा की प्रस्तावित परिभाषा से सहमत नहीं है। इस कानून में बच्चों की अस्थायी कस्टडी का भी इंतजाम होना चाहिए। और इस प्रकार दिसंबर 2002 में स्थायी समिति ने अपनी सिफारिशें राज्यसभा को सौंप दी। इन सिफारिशों को लोकसभा में भी पेश किया गया। कमेटी की रिपोर्ट में महिला संगठनों की ज़्यादातर मांगों को स्वीकार कर लिया गया था। 2005 में संसद के सामने एक नया विधेयक पेश किया गया। दोनों सदनों से मंजूरी मिल जाने के बाद उसे राष्ट्रपति के पास स्वीकृति के लिए भेज दिया गया। 2006 से घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून लागू हुआ।
और उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और अक्टूबर 2006 में एक संवाददाता सम्मेलन हुआ और उस संवाददाता सम्मेलन में प्रश्न पूछे गए, यह नया कानून क्या है? तब महिला संगठनों की एक महिला बोली, यह पहला कानून है जिसमें महिलाओं के लिए हिंसा मुक्त परिवार के अधिकार को मान्यता दी गई है। और तभी एक दूसरे संवाददाता ने प्रश्न पूछा कि यह कानून इतना महत्वपूर्ण क्यों है? यह कानून एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है। दूसरी महिला बोली, यह कानून एक साझे मकान में रहने के महिलाओं के अधिकार को मान्यता देता है। महिलाएँ किसी भी तरह की हिंसा के खिलाफ सुरक्षा का आदेश प्राप्त कर सकती हैं। महिलाएँ अपने इलाज और अन्य खर्चों के लिए आर्थिक सहायता प्राप्त कर सकती हैं। और इसके बाद एक लंबा सफ़र शुरू होता है। हाँ, हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि इस कानून में जिन बातों का वादा किया गया है, उन्हें सचमुच लागू किया जाए। हमें सब तरफ नज़र रखनी होगी। हमें महिलाओं, पुलिस, न्यायपालिका सभी को इस कानून के बारे में शिक्षित करना होगा। तो इस उदाहरण से ये स्पष्ट हो जाता है कि किसी भी कानून को बनाने में या लागू करने में या लागू करवाने में नागरिकों की जो भूमिका है वो कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो नागरिक हैं, अगर किसी कानून को बदलाना चाहते हैं या नया कानून पेश करना चाहते हैं तो वो प्रदर्शन कर सकते हैं, वो अखबार में रिपोर्ट भेज सकते हैं, टीवी चैनलों में अपनी रिपोर्ट भेज सकते हैं और सरकार को बाध्य कर सकते हैं कि वो इस प्रकार का कोई नया कानून बनाए। अब हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि अलोकप्रिय या विवादास्पद कानून क्या होते हैं। कई बार क्या होता है कि संसद के द्वारा कोई ऐसा कानून पास कर दिया जाता है जो लोगों को लगता है कि वो ठीक नहीं है, उनको वो रास नहीं आता। देखा जाए तो जो संसद कानून पास करती है वो लोगों की भलाई के लिए ही करती है, लेकिन कई बार क्या होता है कि कुछ लोग उस कानून से संतुष्ट नहीं होते हैं और इस प्रकार वो सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करना शुरू कर देते हैं और अखबारों में रिपोर्टें भेजना शुरू कर देते हैं और सरकार को कहते हैं, बाध्य करते हैं कि उसने जो कानून बनाया है उसको वापस लेना ही होगा। हम इसको एक उदाहरण से समझ सकते हैं।
नगर पालिका की सीमाओं के भीतर जगह के इस्तेमाल से संबंधित विभिन्न नगर पालिका कानूनों में पटरी पर दुकान लगाने और फेरी लगाने को गैर कानूनी घोषित किया गया है। इसमें कोई संदेह नहीं कि सार्वजनिक स्थानों को साफ सुथरा और खुला रखने के लिए कुछ कानून जरूरी हैं, तभी लोग आसानी से फुटपाथों पर चल पाएंगे। लेकिन हम इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि पटरी वाले एवं फेरी वाले किसी भी बड़े शहर में रहने वाले लाखों लोगों को ज़रूरी चीज़ें और सेवाएं बहुत सस्ती कीमत पर और कुशलतापूर्वक पहुंचाते हैं। इसी से उनकी रोजी रोटी भी चलती है। लिहाजा अगर कानून किसी एक समूह की हिमायत करता है तो दूसरे समूह की उपेक्षा करता है तो उस पर विवाद खड़ा होगा और टकराव की स्थिति पैदा हो जाएगी। जो लोग सोचते हैं कि संबंधित कानून सही नहीं है, वे इस मुद्दे पर फैसले के लिए अदालत की शरण में भी जा सकते हैं। यदि अदालत को ऐसा लगता है कि वह कानून संविधान के विरुद्ध है तो वह उसमें संशोधन कर सकती है या उसे रद्द कर सकती है। हम इतिहास में ऐसे कई उदाहरण पढ़ते हैं जिसमें कई लोगों ने और कई समुदायों ने अन्यायपूर्ण कानूनों को ख़त्म करने में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई। आइए अब हम एक विदेशी उदाहरण लेते हैं। आपने कक्षा सात में पढ़ा होगा कि रोजा पार्क्स अमेरिका में एक संघर्ष कर रही थी। आइए उसके बारे में पढ़ने का प्रयास करें। रोजा पार्क्स नामक अफ्रीकी अमेरिकी महिला ने 1 दिसंबर 1955 को एक श्वेत व्यक्ति के लिए बस में अपनी सीट छोड़ने से इनकार कर दिया था। रोजा पार्क्स उस कानून का विरोध कर रही थी जो सभी सार्वजनिक स्थानों पर श्वेत नागरिकों और अफ्रीकी अमेरिकी नागरिकों के लिए अलग-अलग दायरे तय करता था। यहाँ तक कि सड़कों पर भी दोनों समुदायों की जगह अलग-अलग होती थी। रोजा पार्क्स का यह इनकार एक ऐतिहासिक घटना था। इसी के बाद वहाँ नागरिक अधिकार आंदोलन शुरू हुआ, जिसके फलस्वरूप 1964 में नागरिक अधिकार कानून पारित किया गया। इस कानून के जरिए संयुक्त राज्य अमेरिका में नस्ल, धर्म या राष्ट्रीयता के आधार पर किसी भी तरह के भेदभाव को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। इस चित्र में यहाँ पर एक दिखाया गया है, आप देख सकते हैं कि रोजा पार्क्स बस में यात्रा करती हुई दिखाई दे रही है। तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए, हम जो नागरिक हैं, हमारी ज़िम्मेदारी तभी ख़त्म नहीं हो जाती जब हम चुनाव में अपना वोट डाल देते हैं। हमें उसके बाद भी देखना चाहिए कि हमने जो अपने प्रतिनिधि चुने हैं, जो संसद के सदस्य, सांसद या विधानसभा के सदस्य, विधायक हमने जो चुने हैं, क्या वो ठीक ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, और हमें उनको याद दिलाना चाहिए कि आपकी भूमिका क्या है और आपने क्या करना है। जितना हम सजग होंगे, जितना हम सतर्क होंगे, उतने ही बढ़िया ढंग से हम अपने सांसदों और विधायकों को उनकी भूमिका के बारे में अच्छी तरह से परिचित करवा सकते हैं। तो बच्चों, आपने इस अध्याय में देखा कि कानून कैसे बनते हैं, कानूनों को कौन बनाता है, कानून बनाने में लोगों की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण होती है, किस प्रकार घरेलू हिंसा जो अधिनियम था उसके तहत हमने समझने का प्रयास किया। फिर हमने ये भी जाना कि कोई कानून अलोकप्रिय या विवादास्पद क्यों होता है। तो उम्मीद है कि आपको ये अध्याय अच्छी तरह से समझ आया होगा। अब आपने क्या समझा, आपने क्या जाना, आइए हम कुछ प्रश्न उत्तर के माध्यम से ये समझने का प्रयास करेंगे। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। पहला प्रश्न है, वोट डालने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? और इसके विकल्प हैं 18 वर्ष, 19 वर्ष, 20 वर्ष या 21 वर्ष। तो हम पहले ही वर्णित कर चुके हैं, पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि जो इसकी उम्र है आप जानते ही हैं 18 वर्ष। प्रश्न अगला, कानून बनाने की ज़िम्मेदारी किसकी होती है? विकल्प हैं प्रधानमंत्री की, मुख्यमंत्री की, मंत्रियों की या संसद की। तो आपको ध्यान आ गया, इसका उत्तर है संसद की। अगला प्रश्न, घरेलू हिंसा कानून कब लागू हुआ? विकल्प हैं 2004, 2005, 2006, 2007। तो ये जो कानून था 2005 में बना था, लेकिन लागू 2006 में हुआ था। तो इसका विकल्प है सही 2006। अगला प्रश्न है, हमारे देश का कानून निम्न में से किसके आधार पर लोगों के बीच कोई भेदभाव नहीं करता? विकल्प हैं धर्म, जाति, लिंग, ये सभी। हाँ, इसका विकल्प है सही उत्तर ये सभी, क्योंकि हमारा जो देश का कानून है वो ना धर्म, ना जाति और ना लिंग के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं करता। अब निम्न प्रश्नों का उत्तर आप दो या तीन पंक्तियों में देंगे। पहला प्रश्न है, 1870 का राजद्रोह एक्ट या अधिनियम क्या था?
उत्तर, इसके मुताबिक अगर कोई भी व्यक्ति ब्रिटिश सरकार का विरोध या आलोचना करता था तो उसे मुकदमा चलाए बिना ही गिरफ्तार किया जा सकता था। प्रश्न नंबर दो, घरेलू हिंसा से आप क्या समझते हैं? उत्तर, जब परिवार का कोई पुरुष सदस्य है, आमतौर पर पति, घर की किसी औरत, आमतौर पर पत्नी के साथ मारपीट करता है या चोट पहुंचाता है या धमकी देता है तो इसे घरेलू हिंसा कहते हैं। औरत को यह नुकसान शारीरिक मारपीट या भावनात्मक शोषण के कारण पहुंच सकता है। अगला प्रश्न, कानून के शासन से आप क्या समझते हैं? उत्तर, कानून का शासन का मतलब है कि सभी कानून देश के सभी नागरिकों पर समान रूप से लागू होते हैं। कानून से ऊपर कोई व्यक्ति नहीं है। अब हम निबंधात्मक प्रश्न करेंगे, जिनका उत्तर आपको पाँच से दस लाइनों के बीच में देना है। प्रश्न नंबर एक, अलोकप्रिय और विवादास्पद कानून क्या होते हैं? उदाहरण देकर समझाएँ। उत्तर, कई बार संसद एक ऐसा कानून पारित कर देती है जो बेहद अलोकप्रिय साबित होता है। ऐसा कानून संवैधानिक रूप से वैध होने के कारण कानूनन सही हो सकता है, फिर भी वह लोगों को रास नहीं आता। इसलिए लोग उसकी आलोचना कर सकते हैं, उसके खिलाफ जनसभाएँ कर सकते हैं, अखबारों में लिख सकते हैं, टीवी चैनलों में रिपोर्ट भेज सकते हैं, संसद द्वारा बनाए गए कानून पर अपनी असहमति दे सकते हैं। उदाहरण के लिए नगर पालिका की सीमाओं के भीतर पटरी पर दुकान लगाने और फेरी लगाने वालों को गैर कानूनी घोषित किया गया है। ऐसा सार्वजनिक स्थानों को साफ सुथरा और खुला रखने के लिए किया जाता है ताकि लोग आसानी से फुटपाथ पर चल सकें। लेकिन पटरी पर दुकानें लगाने और फेरी लगाने से ही इन लोगों की रोजी रोटी चलती है। अगर कानून किसी एक समूह की हिमाकत करता है और दूसरे समूह की उपेक्षा करता है तो उस पर विवाद खड़ा हो जाता है और इस प्रकार कानून अलोकप्रिय और विवादास्पद बन जाते हैं। अब हम प्रश्न नंबर दो करेंगे, निम्न का मिलान करें। इसके दो भाग हैं, एक तरफ ए और दूसरा बी। ए में पहले है रॉलेट एक्ट, फिर है जलियांवाला बाग, फिर है हिंदू उत्तराधिकार संशोधित कानून, फिर है घरेलू हिंसा कानून का लागू होना, फिर है राजद्रोह एक्ट। बी में है 2006 1870, 2005, 1919 और अमृतसर। आइए अब हम मिलान करते हैं। रॉलेट एक्ट को हम 1919 में से मिलाएंगे क्योंकि रॉलेट एक्ट 1919 में लागू हुआ था। जलियांवाला बाग को हम अमृतसर से मिलाएंगे क्योंकि जलियांवाला बाग अमृतसर में है। हिंदू उत्तराधिकार संशोधित कानून 2005 में बना था। घरेलू हिंसा कानून का लागू होना ये 2006 से मिलाएंगे। बना ये 2005 में था लेकिन लागू 2006 में हुआ था। राजद्रोह एक्ट ये अंग्रेज़ों के द्वारा औपनिवेशिक काल में 1870 में पेश किया गया था और इसलिए इसको 1870 से मिलाएंगे। तो इस प्रकार आपका ये मिलान समाप्त हुआ। तो इसी के साथ हमारा ये अध्याय ख़त्म हुआ। उम्मीद है आपको पूरा अध्याय और उसके प्रश्न उत्तर समझ आए होंगे। इसी के साथ धन्यवाद। स्वस्थ रहें, खुश रहें।